जब से इसराइली सेना ने राफा पार आकरमन किया है तब से ही आईडिएफ के उल्टे दिन शुरू हो गए है। हर एक सेकंड हर एक मिनट पर राफा के भीतर हमास के लड़ा के इसराइली फौज को दहला रहे हैं। राफा अभी तक हमास का सबसे बड़ा और मजबूत गड़ बना हुआ है। जहां पर हर रोज आईडिएफ की कबरे खुद रही हैं। जी हां ये हम नहीं कह रहे हैं। बल्कि राफा से जो वीडियो निकल कर सामने आ रहे हैं। उनमें ये साफ दिख रहा है कि राफा के भीतर हमास कितना ताकतवर हो चुका है। और अब इसी कड़ी में हमास की स्थेन निशाखा अलकासिम ब्रिगेट ने राफा के अल्शबोरा कैम्प में आईडिएफ पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। यहाँ पर अलकासिम ने आईडिएफ के मेरकावा टैंक को जमीन में बारूत बिछा कर उड़ा दिया है। और इस हमले की वज़ा से टैंक का चालक दल वहां से भागने लगा। लेकिन उसके बावजूद भी हमास ने उन हमलों को जारी रखा। अलकासिम ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें टैंक पर दूर किसी चछट से हमला किया जा रहा है। इस हमले का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें सेन निवाहन पर मोटर गोले फायर होते हुए दिख रहे हैं। इस वीडियो में हमास के कुछ लड़ा के एक लॉंचर से कई राउंड रॉकेट भी फायर करते हुए दिख रहे हैं। वीडियो में दिख रहा है कि लॉंचर को घनी हर्याली के बीच लगाया गया है और आजपास के इलाके को वीडियो में ब्लर किया हुआ है। आपको बता दे कि अलकासिम ब्रिगेड ने पश्चमी राफा के अल्शवोरा केम्प में आईडियाफ के एक मैविक वाटकॉप्टर ड्रोन को भी जब्त किया है। हमास ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें एक लड़ा का ड्रोन पर रिवर्स इंजीनियरिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हमले के अलावा अलकासीम ने अलजायतून में आईडियाफ के कमांड और कंट्रोल सेंटर पर भी भारी गोला बार उद्दागा है। अलकासीम का कहना है कि इस हमले में आईडियाफ को तकड़ा नुकसान हुआ है। वही हॉलेज सेटिलमेंट में तो अलजावरी सुसाइट ड्रोन इसराइली सेनिकों के जमावड़े परदाग दिया। इसका एक वीडियो भी सामने आया है। इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें इस हमले की जलक साफ देकी जा सकती है।